हाय गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope आपकी Haryana Civil Services की तैयारी बहुत बढ़िया चल रही होगी और बहुत फोकस तरीके से चल रही होगी। तो हम सेट 1 2 3 4 अब कंप्लीट कर चुके हैं और Practice MCQs में सेट 5 आ गया है। इस वाले एमसीक्यू में हम the first in Haryana के ऊपर बात करेंगे और पिछले 4 सेट्स की तरह अगर आप कमेंट नहीं कर रहे हो तो बहुत गलती कर रहे हो। अपना स्कोर कंपलसरी है कमेंट सेक्शन में बताना और आपकी इम्प्रूवमेंट के लिए ही है। तो अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो इसमें जितने भी क्वेश्चंस होंगे उसमें से आपने कितने ठीक करे उसका स्कोर आपने बताना है। So without wasting your time let's start. सबसे पहला क्वेश्चन हम पूछेंगे आपसे, who was the first governor of Haryana? I hope ये आपको क्वेश्चन बताने में 2 सेकंड से ज़्यादा लगने नहीं चाहिए। आंसर है सी। सिंपल क्वेश्चन है, स्कोरिंग क्वेश्चन है, आता है एग्जाम में, पता होना चाहिए, बहुत स्कोरिंग क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 2, ये थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन हो गया है कि इनमें से कौन है जो हरियाणा के गवर्नर भी रह चुके हैं, बिहार के गवर्नर रह चुके हैं और राजस्थान के चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं। इसमें आप 10 सेकेंड्स लीजिए क्योंकि ये है थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन। वीडियो को पॉज कीजिए और अपना माइंड लगा के सोचिए कि आपको क्या लगता है कि आंसर क्या हो सकता है। ये अगर मैं आपसे पूछ लेता हूँ who was the first CM of Haryana, आप बता देंगे। Who was the first governor of Haryana, मैंने आपसे पूछ ही लिया। ये थोड़ा सा एक स्टेप और अहेड हो गया, तो इसका आंसर है ए ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 3 ये कहता है कि who was the first state poet of Haryana. जो भी आपकी स्क्रीन पर नाम है बहुत बहुत फेमस नाम है और आपका आंसर है B option. Fourth question, who was the first Lokayukta of Haryana? तो आंसर है डी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि who was the first chief justice of the high court 1947। मतलब मैंने पहले ही बता दिया कि जो कॉमन हाई कोर्ट है उनमें 1947 के टाइम पे फर्स्ट चीफ जस्टिस कौन थे। कि मैं 1966 वाले नहीं पूछ रहा, मैं 1947 वाले पूछ रहा हूँ। तो आंसर होगा बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन ये आता है कि who was the first speaker of Haryana Vidhan Sabha, बताइए। आंसर है सी ऑप्शन। अब जरा कमेंट्स में अपना स्कोर के साथ ये भी बता देना who is the present speaker of Haryana Vidhan Sabha. बहुत बहुत important question again. Next question, which was the first university which was established in Haryana? Answer is B, Kurukshetra University. Next question आप जरा बताइए, अगर आप ये बताते हैं तो इसका मतलब आपकी तैयारी ठीक ठाक चल रही है। Who was the third chief minister of Haryana?
आंसर है B option. Next question, who was the first female mountaineer from Haryana? So A B C D, answer is C. इस वीडियो का last question, where was the first branch of Arya Samaj established in Haryana in 1880? मैंने आपको ये बता दिया कि 1880 में first branch of Arya Samaj establish हुई थी। क्या आपसे ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि आर्य समाज की फर्स्ट ब्रांच कब एस्टैब्लिश हुई थी? 1880 में हुई थी। फिर एक क्वेश्चन बन सकता है कि किसने करी थी, तो ये दयानंद सरस्वती ने करी थी। तो अब तीसरा क्वेश्चन जो इसमें बनता है कि फर्स्ट ब्रांच कहाँ एस्टैब्लिश हुई थी, तो वो एस्टैब्लिश हुई थी ए ऑप्शन रेवाड़ी में। अगर आप हमारी वीडियोस फॉलो कर रहे हो तो आपको याद होगा मैंने आपसे एक सेट में पूछा था कि फर्स्ट ब्रांच ऑफ सनातन धर्म सभा वो कहाँ एस्टैब्लिश हुई थी, तो वो एस्टैब्लिश हुई थी झज्जर में। क्या आपको याद है कि किसने एस्टैब्लिश करी थी? मैंने आपसे उस सेट में दो क्वेश्चन पूछे थे, किसने एस्टैब्लिश करी थी और कौन उसके फर्स्ट प्रेसिडेंट थे। तो अगर आपको याद हो तो कमेंट सेक्शन में बताना, नहीं तो मेरे से पूछ लेना, मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की फर्स्ट आर्य समाज की ब्रांच हुई थी रेवाड़ी में 1880 में, फर्स्ट सनातन धर्म सभा की ब्रांच हुई थी झज्जर में। तो दोस्तों हमने इसमें बहुत अच्छे वाले क्वेश्चंस की बात कर ली जो भी थे फर्स्ट इन हरियाणा। अब आप प्लीज़ मुझे बताओ कि हमारे 5 सेट कंप्लीट हो गए हैं, आपका स्कोर कैसा चल रहा है और आपको कौन से एरियाज वीक लग रहे हैं। तो अगर आपको ठीक लगेगा तो फिर हम एक जीके के भी ऊपर एक क्वेश्चन स्टार्ट कर देंगे ताकि आपकी HCS की तैयारी और अच्छी तरह से होने लग जाए। तो आई होप आप हमने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लिया होगा, लाइक आप कर रहे हो, कमेंट आपने करना ही करना कंपलसरी है, और इस वीडियो को आप शेयर करो। So okay guys, till then see you soon, bye bye.